वृश्चिक राशि वालों, नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस YouTube channel पर। दोस्तों आप सभी को बता दें, आने वाले अगले 24 घंटे के अंदर यह एक औरत आपको राजा बना देगी। जी हां दोस्तों, यह औरत कौन है, सच्चाई सुनकर आपका दिमाग हिल जाएगा। अपने सपने में नहीं सोचा था दोस्तों, जीवन में घटने वाली है भगवान का दिया हुआ अब सबसे बड़ा तोहफा आप सभी को प्राप्त होने वाला है और यह औरत आप सभी को अब करोड़ों की मालिक बना देगी। लेकिन उनके संकेत को आप बिल्कुल भी नजरअंदाज मत कीजिएगा, क्योंकि दोस्तों कल के दिन आपका आखिरी मौका है उनके संकेत को पहचानने का। यह देवी पिछले कई समस्या आपकी ही घर में वास कर रही है, आपकी रसोई घर में रह रही है और आपके घर के भंडार को भरना चाहती है। लेकिन आप जाने अनजाने उनके संकेत को नजरअंदाज कर रहे हैं और अपने जीवन में मुसीबत का पहाड़ खड़ा कर रहे हैं। लेकिन दोस्तों आप बहुत भोले हैं, इस दुनिया के चका चांद से दूर है और ईश्वर पर पूरा पूरा विश्वास करते हैं, हमेशा अच्छा रास्ते पर चलते हैं। किसी के प्रति अपने दिल के अंदर छल की भावना आप नहीं रखते हैं, इसीलिए यह देवी आपकी ओर आकर्षित हुई है और आपको बार-बार संकेत दे रही है। इसलिए दोस्तों आज के इस वीडियो को आप ध्यान से अंत तक देखिएगा। आज का यह वीडियो नहीं आप सभी के लिए, यह देवी का एक संदेश है। और दोस्तों यह नवरात्रि का भी समय चल रहा है और नवरात्रि खत्म होने से पहले या देवी आपको बड़ा संकेत देने वाली है, तो वीडियो को ध्यान से अंत तक देखिएगा, नहीं तो दोस्तों जीवन भर पछताओगे। ऐसा दिन ऐसा मौका दोबारा कभी नहीं आएगा। जी हां दोस्तों, पूरा आपसे विनती करते हैं, वीडियो को ध्यान से अंत तक देखिएगा। वीडियो शुरू करने से पहले जितने भी माता रानी के सच्चे भक्त हैं, प्यार भक्त हैं, सर्वप्रथम वीडियो को एक प्यारा सा लाइक जरूर कीजिएगा और नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में सच्चे मन सच्चे हृदय भाव से जय माता दी 3 बार लिख दीजिएगा। माता रानी का सीधा आशीर्वाद आप सभी को प्राप्त होगा, आपकी पूरे परिवार को प्राप्त होगा। और यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस करते हैं ताकि इसी प्रकार की और महत्वपूर्ण जानकारी आप सभी को हमेशा प्राप्त होती रहे। दोस्तों अब गली-गली मोहल्ले में आपका नाम की चर्चा होने वाले हैं। अब 50 किलो मिठाई आपके घर घर जाकर बंटनी पड़ेगी। अब शेर की तरह दहाड़ मारेगी आपकी किस्मत, क्योंकि दोस्तों अब भाग्य का सितारा आपका बुलंदी पर है। आपको सफलता कैसी मिलेगी, आपको क्या करना है, क्या नहीं करना है, सारी बात आज के इस वीडियो में आपको पता चलने वाला है कि यह शक्ति कौन है। लेकिन आपको बता दें कि आज के इस वीडियो को बिल्कुल नजरअंदाज मत करिएगा, नहीं तो वहां की जिंदगी बर्बाद हो जाएगी। तो जो आपके रसोई घर में एक बहुत बड़ी शक्ति रहती है, जी हां आपने बिल्कुल सही सुना, और इसलिए आपको रसोई घर में या दो काम है जो कभी भूलकर भी नहीं करनी चाहिए, जिसके बारे में हम आपको बताने जा रहे हैं। नहीं तो यदि एक पर यह शक्ति आपसे नाराज हो गई तो आपका पूरा जिंदगी बर्बाद हो जाएगा। आपके बुरे से बुरे समय में भी इस शक्ति ने अपना आशीर्वाद आपके ऊपर बनाए रखा है। आखिरकार कौन सी शक्ति और आपको इसका पूरा सबूत थी हम आज के इस वीडियो में देने वाले हैं, जिसे देखकर आप भी दंग रह जाएंगे, जिस सच्चाई के बारे में हम आपको बताएंगे। जी हां, आपको बता दें कि आप अपने जीवन में खुद को भले ही अकेले महसूस करते होंगे, आपके पास कोई भी नहीं होगा जो आपका साथ, यदि आप एक ने एक बार ऐसा एहसास जरूर हुआ होगा, आप जीवन में सब कुछ होते हुए खुद को अकेला महसूस किए होंगे। किन हमेशा यह शक्ति आपके ऊपर अपना कृपा बरसाई है, इनकी सदा ही दृष्टि आपके ऊपर बनी रहती है। और इसी के साथ आपको बता दें कि आप यह जो घर हैं वे घर नहीं हैं, वे पूरी तरह से स्वर्ग जैसा घर है। जी हां, क्योंकि घर वही होता है जिस घर में लोगों का स्वभाव अच्छा हो, यानी कि सबका दिल सच्चा हो। कभी कोई भी किसी के साथ बुरा करने के लिए ना सोचता हूं, सदा ही लोगों को देखकर वह खुश होता, वह कभी किसी से जलन की भावना ना रखता हो, तो वही घर स्वर्ग जैसा होता है, मंदिर के जैसा वह घर होता है। कुछ ऐसा ही घर आपका भी है और इसलिए ही आपकी रसोई घर में यह एक शक्ति रहती है, क्योंकि आपके घर परिवार के लोगों का स्वभाव बहुत अच्छा है और आपकी वजह से भी देखा जाए तो आपके घर परिवार का नाम रोशन होता है। जी हां, आपके नाम से ही आपके घर वालों को देखा जाए तो एक तरह से पहचाना जाता है। कहते हैं पूरे घर में यदि एक व्यक्ति भी अच्छा होता है तो उस व्यक्ति के दाम से ही उनके घर वालों को पहचान मिलती है। तो कुछ ऐसा ही आपके साथ भी होता है। आपका स्वभाव आपके घर के हर एक सदस्य से बहुत ही ज्यादा अलग है, बहुत ही ज्यादा सरल है। देखा जाए तो घर वालों का स्वभाव आपके थोड़ा सा विपरीत होगा, लेकिन कहने का अर्थ यह बिल्कुल भी नहीं है कि आपके घर वाले बुरे हैं या फिर वे लोगों से जगह लगते हैं जिन्हें, लेकिन आपका जो शांत स्वभाव है वे देखा जाए तो अन्य किसी ने भी नहीं है। आप ज्यादा बोलने में विश्वास नहीं रखते, आप करने में ज्यादा विश्वास रख सकते हैं। आप अपने परिवार वालों की खुशियों के लिए अब तक बहुत सारे कैद किए हैं, लेकिन आपके घर वाले भी यह बात नहीं समझ पाते। लेकिन हम बात करने वाले हैं आपके घर के रसोई में कौन सी शक्ति रहती है और कैसे आपको पता चले कि आपके घर में वाकई में इस शक्ति का वास होता है या नहीं। सब कुछ बहुत ही आपको गहराई से बताएंगे। आपको अपना ध्यान हमारी बातों पर लगाए रखना है, क्योंकि अब असली कहानी अब आपको बताने वाले हैं। किस तरह से आप इन्हें पहचान पाए हैं, किस तरह से यह शक्ति रहती है, आपको कब कब ने साथ दिया है, सभी के बारे में बताने जा रहे हैं। लेकिन दोस्त, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले यदि आप भी माता सीता के माता पार्वती के सच्चे भक्त थे तो इस वीडियो को प्यारा सा एक लाइक जरूर करें। साथ ही आप अपने सच्चे मन हृदय भावना के साथ कमेंट बॉक्स में जय हो मां सीता जी यूं मां पार्वती, जिससे जरूर लिखिए। माता सीता माता पार्वती की कृपा सदा ही आपकी और आपके पूरे परिवार के ऊपर बनी रहेगी। आपका हर एक अधूरा मनोकामना पूरा होगा। आप अपने घर परिवार अपने लिए जो भी सोचेंगे, जो भी मांगेंगे, कुछ माता पार्वती माता सीता पूरा करेंगी। तो आइए अब उसी के साथ जानते हैं कि आपके रसोई घर में कुल शिव शक्ति रहती है और आपका इसने कब कब साथ दिया है। बात करते हैं उन दिनों कि जब आपके जीवन में पैसों से जुड़ी बहुत बड़ी समस्या थी, जहां पर आपको पैसों को लेकर बहुत दिक्कतें थीं और आज भी देखा जाए तो आप कोई पति नहीं है, आपका जीवन तो सामान्य तौर पर चल रहा है। तो ऐसे में आपको बता दें कि आप जो बहुत ही बुरे समय में थे, युक्त है जो जब आपके आसपास कोई भी नहीं था जो आपकी मदद कर सके, आपका जो स्थिति का बहुत बुरा था, तो ऐसे में यह शक्ति ही आपके साथ अपना कृपा बनाए कि आपके ऊपर अपना आशीर्वाद बनाए रखी थी, क्योंकि आपके अच्छे कर्मों का ही नतीजा है। ये जो शक्ति है वे हैं माता अन्नपूर्णा की शक्ति। जी हां, माता अन्नपूर्णा की शक्ति आपके रसोई घर में विराजमान रहती है। आप या परेशानी भी हो, लाख पैसों की कमियां हैं, लेकिन कभी भी आपका मन धन का भंडार खाली नहीं होने देती है, कभी भी आपको खाली पेट सोने नहीं देती है। जी हां, आपने बिल्कुल सही सुना, माता अन्नपूर्णा की कृपा ऐसे ही आपके ऊपर और आपके परिवार के ऊपर बनी रहेगी। बस आपको यह दो काम अपने रसोई घर घर में नहीं करना चाहिए, जिसके बारे में हम आपको बता बताने जा रहे हैं, क्योंकि यदि आप यह गलती करते हैं तो आश्चर्य मत करिएगा, नहीं तो यदि एक भर माता अन्नपूर्णा नाराज हो गए तो आपको अन्य अन्य के लिए बिल्कुल तड़पना तरसना पड़ जाएगा। तो आप यह दो गलती भूलकर मत करिएगा। आज ऐसे ही वह कौन सी गलती है, आइए इसके बारे में बात करते हैं। जी हां, और अपने रसोई घर में माता अन्नपूर्णा की ताकत से आप अपने दुश्मनों को भी मार दिए हैं। जी हां, जब आपका बुरा समय चल रहा तो आपके दुश्मनों की नजर के ऊपर ही पड़ी थी। आखिर किस तरह से आप इनके पैर पर गिरने वाले हैं, किस तरह से आम लोगों की मदद मांगेंगे, लेकिन ऐसा माता को ना होने ही नहीं दी थी। जी हां, अगर आप अपने पिछला कुछ बुरा समय याद करें तो आपको यह एहसास अवश्य ही होता। तो आइए इसी के साथ हम जानते हैं कि पहला जो गलती आपको नहीं करना है अपने रसोई घर में, वह कौन सा गलती है। तो देखिए, यदि आप घर की महिला हैं या फिर यदि आप पुरुष हैं तो आप आप अपने महिलाओं को घर में रह रही उनको यह बातें जरूर बताएं। यदि आपके रसोई घर में रात भर झूठा वर्तनी वेल्डिंग में या जहां वचन झुलते वहीं पड़ा रह जाता है तो यह आपके लिए बहुत बड़ा दुर्भाग्य का कारण बनेगा। जी हां, आप ऐसा बिल्कुल भी ना होने दें। आपको हमेशा रोशनी भरे को यूं तो साफ सफाई से भरपूर रखना चाहिए, लेकिन खास तौर पर रात के समय आपको अपने रसोई घर को साफ सुथरा करके ही सोना चाहिए। इससे माता अन्नपूर्णा सदा ही आपके रसोई घर में विराजमान रहेंगे। कभी भी आपको कौन धन की कमी नहीं होने देंगी। कभी भी आपके नसीब में खाली पेट सोना होगा ही नहीं। जी हां, अब बहुत ही नसीब वाले हैं जो आपके रसोई घर माता अन्नपूर्णा सदा ही रहती हैं। लाख बुरे से बुरे समय में भी आपने कभी खाली पेट नहीं सोया है। अब वही दूसरी जो गलती आपको नहीं करनी है, वह जो गलती है वह है कि आप अपनी रसोई घर में कूड़ा कबाड़ इकट्ठा नहीं होने देना है। जी हां, बहुत से घरों में देखा गया है कि उनके पास पत्नी होती है जिन पर फालतू कचरे रखे होते हैं, जो ऐसे कि खाली डब्बे, खाली टूटे फूटे बर्तन, तो ऐसी चीजों को आप अपने रसोई घर से निकाल दें, कहीं और घरों में रख सकते हैं, क्योंकि ऐसा करने से माता अन्नपूर्णा नाराज होती है। जी हां, आपका रसोई घर से ही आपको जीवन मिलता है। जैसे कि आप खाना खाते हैं, खाना खाने से आश्वस्त होते हैं, आपका शरीर बनता है, तो ऐसे ही आप आपको रसोई घर को साफ सुथरा रखना चाहिए। हाथों कचरे अपनी रसोई घर में नहीं रखने चाहिए। जी हां, आपको बता दें कि आप अपने रसोई घर में यदि कोई धब्बा है जिसमें राशन रखता है और उस राशन के डब्बे खाली बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। जी हां, उसमें थोड़ा बहुत राशन छोड़ देना चाहिए। पूरी तरह से कोई भी डब्बा खाली करना आपके लिए बड़े दुर्भाग्य जो कारण बनेगा। यह बात आपको अपने जीवन में दमहाल नहीं है कि ऐसा को करना रहे हैं। यदि आप महिला हैं और इस वीडियो को देख रही हैं तो आप अपने दिमाग में बैठा लें, और यदि आप पुरुष हैं और इस वीडियो को देख रहे हैं तो आप अपने घर की महिलाओं को यह बातें जरूर बताएं, क्योंकि नेसे माता दोनों निराश होंगे और माता अन्नपूर्णा नाराज हो गए तो आप सोच भी नहीं सकते कि आपका जीवन कैसा हो जाएगा। अब आइए से के साथ जानते हैं कि आपका यह समय कैसा रहने वाला है, या जो समय है आपका, इनमें आगे कोई अधूरी इच्छाएं पूरी होने वाली हैं। आपकी जो अपने इस दिन से उम्मीदें हैं वे सभी उम्मीदें पूरी होंगी। वहीं आपको किसी खास व महत्वपूर्ण कार्य के लिए यात्रा पर जाना पड़ सकता है, जो यात्रा आपके लिए काफी मनोरंजनदायक और साथ ही गायक रहने वाली है। इस समय किसी विशिष्ट व्यक्ति के मार्गदर्शन व शाह ने जैसे आप कुछ खास करके दिखाएंगे। यह जो समय है इनमें आप अपने बाल बच्चों के खुशियों का पूरा ध्यान रखने वाले हैं। यदि आपके सामने विपरीत परिस्थिति आती है जैसे में आपको धैर्य से काम करना चाहिए, समस्या का समाधान निकालने का प्रयास करेंगे। यदि आप साझेदारी में कोई व्यापार करते हैं तो आपको वहां पर घाटा दिखाई देगा, जिसके विदिशा का मन को छिड़छिड़ा हो सकता है और आपके पार्टनर के ऊपर शक हो सकता है। वहीं राजनीतिक क्षेत्र में यदि आप हाथ आजमाते हैं या आप इनसे जुड़े हुए हैं तो आपके सितारे बुलंद हैं। आपको कोई अच्छा खासा लाभ हो सकता है, कोई सूचना प्राप्त हो सकती है। आप अपने घर के या दुकान के निर्माण कार्य को पूरा करवाने की कोशिश कर सकते हैं। इस समय आपका नए लोगों से दोस्ती होगा। वहीं आपको बता दें, कानूनी कार्यवाही पड़ाव विचार करें। यदि कोई भी मामला कोर्ट कचहरी में चलता है तो असफलता के माध्यम से आपको सफलता प्राप्त होने वाली है। वहीं आपको बता दें, यदि आपके सामने कोई अनजान व्यक्ति दोस्ती के लिए हाथ बढ़ाता है तो आप बिना बना सोचे समझे हाथ ना मिलाएं, नहीं तो आपके लिए बाद में मुसीबत खड़ी हो सकती है। यदि आप अपने घर दुकान के लिए या घर के लिए किसी की खरीदारी करने जा रहे हैं तो आपको बहुत ही ध्यानपूर्वक खरीदारी करना हो सकता है, वहां पर आपको खुश था हो जाए। वहीं नौकरी के क्षेत्र में आपके जो गुप्त शत्रु हैं वे आपके लिए षड्यंत्र रच रहे हैं, इसीलिए आप अपने गुप्त शत्रुओं के षड्यंत्र सावधान रहे। कार्य क्षेत्र पर आपको अधिक ध्यान रखना होगा। वहीं व्यापार करने वाले लोगों को संघर्षों के बाद लाभ प्राप्ति के योग्य पूरे बने हुए हैं। नौकरी में आपको किसी महत्वपूर्ण पद से हटाया जा सकता है। जी हां, राजनीति में झूठे आरोप लगने से प्रतिष्ठा को नुकसान हो सकता है। इस समय आपको अपनी भावनाओं पर नियंत्रण रखना होगा ताकि आपको नुकसान ना हो, आप किसी भी तरह का दुख ना हो। आपकी भावनाओं के साथ ही कोई खेल सकता है। इस समय किसी सगे संबंधियों के साथ किसी महत्वपूर्ण मसले पर विचार विमर्श कर सकते हैं। व्यापार में बिना सोचे समझे कोई परिवर्तन करना आपके लिए नुकसान का कारण बनेगा, हानि उठानी पड़ सकती है। कार्य व्यवसाय के क्षेत्र में आपको योजनाबद्ध तरीके से कार्य करना होगा, तभी आपको लाभ की प्राप्ति होगी। यदि आप किसी अंतर्राष्ट्रीय कंपनी में कार्यरत हैं तो वहां से आपको कोई अच्छी सूचना मिल सकती है। खुश करने वाला ईमेल आदि आपको प्राप्त हो सकता है। जो लोग अपने शहर से दूर कहीं घूमने फिरने जाने की योजना लंबे समय से बना रहे हैं तो उनकी यह योजना अब सफल होने वाली है। वहीं यदि कोई महत्वपूर्ण कार्य में कोई बाधा कार्य में कोई बाधा आ रही थी तो बाधा समाप्त होने वाली है। इस दौरान आपको अपने क्रोध व वाणी पर संयम रखना होगा। इस समय आपको कहीं पर कोई नया अधिकार प्राप्त हो सकता है, जिसके चलते आप काफी उत्सुक नजर आएंगे, लेकिन ध्यान दें कि अपने इस अधिकार का दुरुपयोग न करें। आपके अधिकार के चलाए गए लोगों में से किसी को दुख ना हो या बात भी को ध्यान में रखना होगा। यह समय है, यदि आप नए रोजगार की प्राप्ति चाहते हैं तो आपको नए रोजगार की प्राप्ति होगी। नौकरी में पदोन्नति का प्रयास आपका सफल रहने वाला है। आपको नौकरी के तरफ से कहीं पर यात्रा पर जाना पड़ सकता है या जो समय रहने वाला है इनमें आपको किसी खास व्यक्ति की तरफ से कोई भेद आदि में सकता है। किसी बहुत दूर रह रहे किसी करीबी से आपका मनमुटाव यदि चल रहा है तो वह दूर होगा। किसी खास वजह से कोई संदेश भी आपको मिल सकता है जिसे सुनकर आप थोड़ा दुखी भी हो सकते हैं। इस दौरान आप किसी के बहकावे में ना आए और ना ही किसी की बातों में आकर कोई निर्णय लें, नहीं तो आपको नुकसान उठाना पड़ेगा, बाद में पछतावा होगा।
यदि कोई भी कोर्ट कचहरी का मामला चल रहा है तो आपके पर्स में इसका फैसला आने वाला है। यह समय है, इसमें आजीविका की तलाश पूरी होगी। यदि आपने कहीं पर इंटरव्यू दिया था, वहां से आपको कोई फोन कॉल आ सकता है। आप जिस भी काम को कर रहे हैं पूरे मन लगाकर करें तो बेहतर रहेगा। किसी करीबी रिश्तेदार की तरफ से कोई शुभ समाचार भी प्राप्त होगा। आपके घर पर अचानक किसी प्रियजन का आगमन हो सकता है। परिवार में उप हुए मतभेद अचानक से शांत होते हुए नजर आएंगे। यदि घर परिवार में संपत्ति से जुड़ा कोई वाद विवाद चल रहा है तो वह बाद बाद अब समाप्त होगा। यदि आपने किसी से कोई कर्ज लिया था, वह कर्ज अब आपको वापस मिलने वाला है। यात्रा यदि आप करेंगी तो नए मित्र बनेंगे, जो कि आपके लिए काफी लाभकारी साबित हो सकते हैं। अश्विन धन लाभ होगा, धन संचय होगा, धन कमाने के नए रास्ते नजर आएंगे। किसी महत्वपूर्ण काम के संपन्न होने से आपकी खुशियां दोगुनी हो सकती हैं। यदि स्वास्थ्य संबंधी कोई समस्या है तो आप उसे गंभीरता से लें। यदि किसी महिला की डिलीवरी डेट है तो जल्द ही शुभ समाचार मिलेगा। वही आपको बता दें, यह समय रहने वाला है, इनमें आपकी लव पार्टनर की तरफ से आपकी तारीफ होने वाली है। आप उन्हें और ज्यादा आकर्षित करने वाले हैं, जिसके चलते वे और भी ज्यादा आकर्षित होंगे और आपसे और भी ज्यादा प्रेम बढ़ेगा। आप रिश्तों में खुलापन और ईमानदारी से रिश्ते को चलाएं तो अच्छा होगा। इस समय वैसे सब बिना बोले जो आपके पार्टनर को दुख करें, उसी के साथ आपका यह जो समय है वे आपके लिए बहुत ही ज्यादा सकारात्मक परिणाम लेकर आ रहा है। लेकिन आपको अपने कामकाज के मामले को लेकर किसी भी व्यक्ति के ऊपर अधिक भरोसा करने से भी बचना होगा, अन्यथा वह व्यक्ति आपके कामों में देरी करवा सकता है या फिर आपके बिगड़े काम को भी और ज्यादा बिगाड़ सकता है। इस बात का विशेष ध्यान रखें। आर्थिक दृष्टिकोण से आपके पिछले दिनों के किए गए प्रयासों से आपको उसमें रंग दिखता हुआ आएगा। जी हां, आर्थिक स्थिति में सुधार होगा। इसके साथ ही इस समय पर कोई महत्वपूर्ण विषयों में आप रुचि दिखाने वाले हैं, कोई महत्वपूर्ण योजना शुरू करने वाले हैं, फिर वह किसी भी क्षेत्र का हो सकता है। उसके साथ ही आप अपनी तेज बुद्धि का प्रयोग करके आप वह सब कुछ करने वाले हैं जिसका अभी तक आपके पास कमी था। आपके हर एक कमियां अब पूरी होने वाली है। यह समय आपके लिए कुछ ऐसा विशेष खास रहेगा जो आप इस दिन को भूल नहीं पाएंगे। आपको अपने अब कामों की रफ फोकस बनाना होगा, अन्यथा आपके बने बनाए कार्य भी बिगड़ जाएंगे। लोगों को नजरअंदाज करें और अपने कामों की ओर ज्यादा ध्यान लगाएं। और इसी के साथ आपको एक महत्वपूर्ण जानकारी बता दें कि आपको अपने खर्चों का एक लिस्ट बनाएंगे तो बेहतर होगा, नहीं तो आपके बढ़ते खर्चे आपके लिए ही समस्या का कारण बनेंगे और जो धन प्रति आपको हुई है उसका आप अंदाजा भी नहीं लगा पाएंगे।
कि आपके पैसे कहां खर्च हुए हैं, इसलिए आप खर्चों का लिस्ट बना लें। आज का यह संदेश आपके लिए बेहद खास होने वाला है, क्योंकि माता अन्नपूर्णा देवी आप सभी पर विशेष कृपा बरसाने जा रही हैं। अगले 24 घंटे आपके जीवन में बड़े बदलाव और अद्भुत चमत्कार लेकर आएंगे, इसलिए इस वीडियो को अंत तक देखना न भूलें। इस वीडियो में हम आपको विस्तार से बताएंगे कि माता अन्नपूर्णा देवी आपको कौन-कौन सी बड़ी खुशखबरी देने वाली हैं, कौन-कौन से संकेत मिलेंगे और आपको किन उपायों को अपनाना चाहिए ताकि माता की कृपा आप पर सदा बनी रहे। साथ ही इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें ताकि आप ऐसे महत्वपूर्ण ज्योतिषीय संदेश रोजाना पा सकें। देखिए दोस्तों, माता अन्नपूर्णा देवी को हमेशा से अन्न और समृद्धि की देवी माना गया है। जब वह प्रसन्न होती हैं तो हमारे घर में भोजन और समृद्धि की कोई कमी नहीं रहती। उनके आशीर्वाद से जीवन में ऐसी स्थिरता और खुशहाली आती है जो हमें किसी भी प्रकार की आर्थिक तंगी से बचा लेती है। अगले 24 घंटों में आपको उनके प्रसन्न होने के कई संकेत मिलेंगे, जिन्हें समझना और सही तरीके से प्रतिक्रिया देना बहुत जरूरी है। पहला संकेत यह होगा कि आपके जीवन में अचानक से कुछ ऐसा घटेगा जिससे आपको महसूस होगा कि माता अन्नपूर्णा देवी ने आपकी सारी चिंताएं समाप्त कर दी हैं। हो सकता है कि आपको कहीं से अनपेक्षित धन प्राप्त हो या फिर ऐसा अवसर मिले जिससे आपकी आर्थिक स्थिति में बड़ा बदलाव आए। यह माता रानी का आशीर्वाद होगा जो आपको संकेत देगा कि अब आपकी कठिनाइयां समाप्त होने वाली हैं। दूसरा संकेत यह होगा कि आपको कोई धार्मिक या आध्यात्मिक अनुभव प्राप्त हो सकता है, जैसे अचानक से कोई धार्मिक विचार आना या फिर किसी मंदिर या पूजा स्थल पर जाने की प्रेरणा मिलना। यह सब माता अन्नपूर्णा देवी का आशीर्वाद होता है जो हमें इस बात की ओर संकेत करता है कि हमें अपने जीवन में और भी सकारात्मक बदलाव लाने की जरूरत है। इस समय आपको अपनी आस्था को और मजबूत करना चाहिए और माता अन्नपूर्णा की पूजा अर्चना में पूरी श्रद्धा के साथ जुट जाना चाहिए। अब जब माता अन्नपूर्णा देवी अपने आशीर्वाद की वर्षा कर रही हैं तो यह भी जरूरी है कि हम कुछ विशेष कार्यों को ध्यान में रखें ताकि उनका आशीर्वाद हमारे जीवन में स्थायी बना रहे। सबसे पहला कार्य जो आपको करना चाहिए वह यह है कि आप अपने घर में भोजन का अपमान किसी भी प्रकार से न करें। भोजन को न केवल अपने लिए बल्कि जरूरतमंदों के साथ भी साझा करें। इससे माता अन्नपूर्णा देवी अत्यधिक प्रसन्न होती हैं और उनका आशीर्वाद आपके घर में स्थायी रूप से बना रहता है। एक और महत्वपूर्ण उपाय यह है कि आप अपने घर में रोज सुबह और शाम माता अन्नपूर्णा का दीपक जलाएं।
यह दीपक आपके घर में न केवल सकारात्मक ऊर्जा का संचार करेगा, बल्कि इससे माता अन्नपूर्णा का आशीर्वाद भी बना रहेगा। दीपक जलाते समय यह मंत्र जपें, AUM अन्नपूर्णाय नमः। इस मंत्र का जप करने से आपके घर में हमेशा सुख समृद्धि का वास रहेगा। अब बात करते हैं उन गलतियों की जो हमें नहीं करनी चाहिए ताकि माता रानी हमसे नाराज न हो जाएं। सबसे पहली गलती जो आपको नहीं करनी चाहिए वह है दूसरों के प्रति अनादर या अभिमान करना। माता अन्नपूर्णा देवी हमेशा उन लोगों पर प्रसन्न होती हैं जो दूसरों के प्रति सहानुभूति और विनम्रता का व्यवहार करते हैं। अगर आप अभिमान करेंगे या दूसरों का अपमान करेंगे तो माता रानी आपसे नाराज हो सकती हैं और उनका आशीर्वाद आपसे दूर हो सकता है। इसके अलावा लालच से भी बचना चाहिए। जब माता अन्नपूर्णा देवी प्रसन्न होती हैं तो वह हमें भरपूर देती हैं, लेकिन अगर हम लालच करेंगे तो उनका आशीर्वाद हमें उतना लाभ नहीं पहुंचाएगा जितना वह कर सकता था। इसलिए जो भी आपको प्राप्त हो उसका सदुपयोग करें और संतोष रखें। अब बात करते हैं उन उपायों की जो आपको अगले 24 घंटों में जरूर करने चाहिए। जैसा कि हमने पहले बताया, आपको अपने घर के रसोई घर में दीपक जलाना चाहिए और माता अन्नपूर्णा का ध्यान करना चाहिए। इसके अलावा आपको अन्न का दान करना चाहिए, चाहे वह कितना भी छोटा क्यों ना हो। अन्न का दान करने से माता अन्नपूर्णा देवी अत्यधिक प्रसन्न होती हैं और आपके जीवन से सभी बाधाएं समाप्त हो जाती हैं। इसके अलावा आपको सुबह और शाम को माता अन्नपूर्णा देवी का भोग भी अर्पित करना चाहिए। यह भोग साधारण भोजन हो सकता है, लेकिन इसे पूरी श्रद्धा और भक्ति के साथ माता रानी को अर्पित करें। इससे माता का आशीर्वाद आपके जीवन में बना रहेगा और आपको हर प्रकार की परेशानियों से छुटकारा मिलेगा। अंत में यह जान लें कि माता अन्नपूर्णा देवी का आशीर्वाद बहुत ही शक्तिशाली होता है और अगर हम उनके आशीर्वाद को सही तरीके से अपनाते हैं तो जीवन में किसी भी प्रकार की आर्थिक तंगी, भोजन की कमी या किसी भी प्रकार की समस्याएं नहीं आती। इसलिए अगले 24 घंटों में जब आपको उनका कोई संकेत मिले तो उन पर ध्यान दें, उनके प्रति श्रद्धा और भक्ति रखें और उनके बताए हुए रास्ते पर चलें। ऐसा करने से माता अन्नपूर्णा देवी की कृपा सदा आप पर बनी रहेगी और आपके जीवन में समृद्धि और खुशहाली का संचार होगा। अगर आपको इस वीडियो में दी गई जानकारी उपयोगी लगी हो तो कृपया इसे लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नीचे कमेंट में जय माता अन्नपूर्णा लिखें ताकि माता का आशीर्वाद हमेशा आपके साथ बना रहे। मुझे उम्मीद है कि माता अन्नपूर्णा का आशीर्वाद आप पर सदा बना रहेगा और अगले 24 घंटों में आपके जीवन में अद्भुत खुशखबरी आएगी।